स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका अपने channel MGM career institute में। तो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में मैंने आपको वाई मैप पढ़ाया था जिसमें मोल कैलकुलेट करने के कुछ फॉर्मूलेज थे, तो आज हम उसी पर आगे बात करेंगे। तो स्टूडेंट्स, चैप्टर को आगे स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारे डेली लाइव लेक्चर्स का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। ओके स्टूडेंट्स, तो बात करते हैं हम मोल में मोल कैसे हम कैलकुलेट कर सकते हैं। तो उसके मैंने तीन फॉर्मूले बताए थे आपको। कौन कौन से फॉर्मूले बताए थे मैंने? तीन फॉर्मूले थे। फर्स्ट है mole equals to weight upon molecular weight, weight divide by molecular weight. Second one is volume of gas at S T P, volume of gas at S T P divide by twenty two point four litre, और अगर गैस का जो वॉल्यूम है वो एम एल में हो तो two two four double zero, ठीक है। And third one is mole equals to number of particles, number of particles divide by Avogadro number N A. तो इन तीनों को फार्मूलों का यूज़ करके हम कुछ क्वेश्चंस हैं वो हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है, in which case weight of substances maximum, कौन से सब्सटेंस का वेट जो है मैक्सिमम है वो हमें निकालना है। तो यहाँ पे जो फर्स्ट वन दे रखा है वो तो डायरेक्ट ही हमें क्या दे रखा है, वेट दे रखा है, तो इसमें तो कुछ निकालने की ज़रूरत नहीं है, ग्राम ऑफ आयरन, ठीक है। सेकंड दे रखा है हमें two two four double zero centimetre cube of H two. तो सबसे पहले तो मुझे उसके मोल निकालने पड़ेंगे। मोल कैसे निकालूंगा, two two four zero centimetre cube मतलब M L divide by two two four double zero. ये क्या आ गए मेरे मोल आ गए इसके। तो ये मोल कितने निकल के आएंगे, ये कैंसिल हो जाएगा एक ज़ीरो, ये कैंसिल हो जाएगा, ये पॉइंट वन मोल आ जाएंगे, ठीक है। और मुझे निकालना है वेट, तो मोल से वेट कैसे निकालेंगे, वेट, वेट इक्वल्स टू हो जाएगा मोल इंटू मॉलिक्यूलर वेट, ठीक है। Mole point one into molecular weight of H two is two, तो ये वेट हो जाएगा यहाँ से पॉइंट टू ग्राम, ठीक है। थर्ड वन, थर्ड वन हमें दे रखा है सिक्स इंटू टेन की power twenty two N two molecules, मतलब नंबर ऑफ पार्टिकल्स दे रखे हैं। तो सबसे पहले मोल निकालूंगा तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स, ठीक है, divide by Avogadro number six into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, ये तो कैंसिल हो गया और ये हो गया, अ, point one, one by ten point one, ठीक है। तो यहाँ से अगर वेट निकालूंगा तो वही again mole into molecular weight, nitrogen का मॉलिक्यूलर वेट होता है ट्वेंटी एट, सो यहाँ से वेट आया टू पॉइंट एट ग्राम, ठीक है। And last one, fourth one is hundred milli moles of N A O H. तो हमें मोल तो डायरेक्ट ही दे रखे हैं कितने, हंड्रेड इंटू मिली मोल्स है तो टेन की पावर माइनस थ्री और अगर मुझे वेट निकालना है इसका तो हंड्रेड इंटू टेन की power minus three into forty होता है एन का मॉलिकुलर वेट तो यहाँ से आ, ये सब कैंसिल हो जाएगा और बचेगा क्या? फोर ग्राम। तो सबसे ज़्यादा जो वेट यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है वो दिखाई दे रहा है फाइव पॉइंट सिक्स ग्राम। तो स्टूडेंट्स हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन फ़र्स्ट ठीक है? सेकंड क्वेश्चन है in which case number of molecules are maximum अब इस बार मुझे नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स निकालने हैं तो वही काम तो वही करना है सबसे पहले। वेट निकालना है तो सॉरी मोल निकालने हैं तो सबसे पहले फ़र्स्ट वाला option 9.8 gram H two S O four तो इसके अगर मैं मोल निकालूँगा तो मोल कैसे आएँगे? Weight divide by molecular weight तो ये हो जाएगा पॉइंट वन मोल। अब हमें क्या चाहिए? Number of molecules. Number of molecules निकालने के लिए हम क्या करते हैं? नंबर ऑफ़ पार्टिकल्स निकालने के लिए क्या करते हैं? Number of molecules equals to point one into N A mole into Avogadro number. तो पॉइंट वन एन ए आ गया यहाँ से। सेकेंड सेकेंड है eleven point two litre H two तो सबसे पहले मोल निकालते हैं। Eleven point two divide by twenty two point four तो ये हो गया वन बाई टू मतलब पॉइंट फाइव मोल ठीक है? और मुझे क्या निकाले? नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स तो number of molecules equals to mole into N A point five into N A point five N A हो गया। सेकंड उसके बाद में third third one is eight gram N H तो मोल कैसे निकालूँगा? Weight divide by molecular weight forty eight five जब फोर्टी होता है तो ये वन बाई फाइव मतलब पॉइंट टू मोल हो गए। यहाँ से अगर मुझे नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स निकालने हैं तो number of molecules equals to point two into N A fourth one fourth one is mole तो डायरेक्ट ही दे रखे हैं पॉइंट वन मोल ठीक है पॉइंट वन मोल तो हमें नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स निकालना है। Number of molecules equals to point one into N A तो सबसे ज़्यादा मेरे को नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स कहाँ दिख रहे हैं? ये तो पॉइंट वन एन ए है सेकंड है point five N A third one is point two N A last one is point one N A तो सबसे ज़्यादा मुझे दिख रहे हैं पॉइंट फाइव एन ए तो हमारा आंसर होगा option number second. Okay students, next question है, in which case number of atoms are minimum. अब की बार मुझे नंबर ऑफ़ एटम्स तक जाना है और पूछा है मिनिमम किसमें तो सबसे पहले वही, सबसे पहला काम क्या, कुछ भी नहीं दे रखा हो तो सबसे पहले क्या कैलकुलेट करते हैं mole. Four four eight M L है तो हम इसको किससे डिवाइड करेंगे मोल निकालने के लिए? Two two four double zero से, ठीक है? Two two four double zero जो है इससे ये दो बार कैंसिल होगा तो ये हो जाएगा टू इंटू टेन की पावर माइनस टू या फिर पॉइंट ज़ीरो टू मोल, ठीक है? उसके बाद मुझे नंबर ऑफ़ मॉलिक्यूल्स निकालने पड़ेंगे सबसे पहले। Number of molecules equals to point zero two N A and number of atoms निकालने के लिए हम क्या करेंगे, नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स को एटम के नंबर से मल्टीप्लाई कर देंगे। तो point zero two N A into इसमें सी ओ टू में कितने एटम दिख रहे हैं मुझे, थ्री एटम दिख रहे हैं, तो थ्री से मल्टीप्लाई कर दो इसको, तो ये हो जाएगा point zero six N A, ठीक है। इसी तरीके से ये फर्स्ट वाला है, इसी तरीके से आगे वाले क्वेश्चन भी मैं सॉल्व करूँगा। तो जो सेकंड वाला है वो क्या है, point four gram H two. तो सबसे पहले मोल निकालते हैं, मोल क्या आएगा, weight divide by molecular weight, H two का मॉलिकुलर वेट टू, तो ये हो गया पॉइंट टू, ठीक है। उसके बाद मैं डायरेक्ट अब नंबर ऑफ एटम्स निकाल रहा हूँ स्टूडेंट्स, ठीक है, बार बार मैं नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स पे नहीं जाऊँगा। तो कितना आ जाएगा, point two into N A into इसमें हाइड्रोजन में कितने एटम हैं, टू हैं, तो यहाँ टू से मल्टीप्लाई कर दो तो ये हो जाएगा पॉइंट फोर एन ए, ठीक है। Now third, third one is three into ten की power twenty three H three P O four molecules. तो सबसे पहले मोल निकालने के लिए क्या करूँगा, इसको एवोगैड्रो नंबर से मैं डिवाइड कर दूंगा, divide by twenty three divide by six into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, ये कैंसिल हो गया, ये वन बाई टू मतलब पॉइंट फाइव हो जाएगा ये, ठीक है। मोल, अब नंबर ऑफ एटम्स निकालने के लिए क्या करेंगे अपन, number of atoms equals to point five N A into number of atoms H three P O four में कितने नंबर ऑफ एटम्स हैं, तीन, चार और चार आठ, तो टोटल हो गए यहाँ पे आठ, तो एट से मल्टीप्लाई कर दो तो ये गया एट फाइव जो फोर्टी मतलब four N A. Next fourth one, fourth one is forty milli moles, direct moles दे रखे हैं तो फोर्टी इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, ठीक है। और नंबर ऑफ एटम्स निकालने के लिए क्या करेंगे, मोल नंबर ऑफ एटम्स निकालने के लिए पॉइंट फोर्टी इंटू टेन की power minus three into N A into ये कितना हो गया, इसमें एटम कितने हैं, चार तो के है प्लस एक iron plus C six plus H six, तो छः और चार दस, सोलह और एक सत्रह, ठीक है। सेवन फोर जो ये हो गया sixty eight zero into ten की power minus three N A, तो ये हो जाएगा six eight zero divide by thousand N A, ठीक है। यहाँ से एक जीरो कैंसिल हो गया तो ये हो गया point six eight N A, ठीक है। अब हमसे क्या पूछा है, एटम्स आर मिनिमम, तो मिनिमम देखो यहाँ आ रहा है फोर एन ए, यहाँ आ रहा है point six S six N A, यहाँ पॉइंट फोर एन ए और यहाँ आ रहा है point zero six N A, तो सबसे कम तो यही एटम है, तो हमारे आंसर हो जाएगा option number first. Okay students, next one is four point two gram N three minus ion हमें दे रखा है और पूछा हुआ है ग्राम आयंस, इस वर्ड का मतलब क्या होता है, मोल मतलब कितने मोल आयंस हैं, ठीक है। Next word is number of ions, number of particles, next is number of electrons जो कि एटम के ऊपर आएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैंने क्या बोल रखा है स्टूडेंट्स, सॉरी, सबसे पहले हम क्या करते हैं, मोल कैलकुलेट करते हैं। मोल कैसे आएगा, 4.2 डिवाइड बाय इसका एटॉमिक वेट, because ये एटम ही है, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा 14, तो ये हो जाएगा 0.3, ठीक है। तो जो फर्स्ट वाले का आंसर है ग्राम आयंस, मतलब कितने मोल्स आयन, तो वो कितना आ गया 0.3 ग्राम आयन एन थ्री माइनस, ठीक है। Second one, second one is what, number of ions. Number of ions निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसको मोल को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे, एवोगैड्रो नंबर से। Number of ion equals to point three into N A. And third one is number of electrons. Number of electrons निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो इस एन थ्री माइनस में कितने इलेक्ट्रॉन, नॉर्मली सेवन होते हैं नाइट्रोजन में, तीन और ऐड हो गए तो यहाँ पे टोटल इलेक्ट्रॉन कितने हो गए, थ्री टेन सॉरी। तो फिर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए क्या करूँगा मैं, point three into N A into ten, that is three N A. तो ये इसके आंसर्स आ जाएंगे, ठीक है। ओके स्टूडेंट्स, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो है in which case number of electrons is maximum. कौन से केस में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है मैक्सिमम है। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए मुझे सबसे पहले नंबर ऑफ पार्टिकल्स पे जाना पड़ेगा, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन है वो पार्टिकल्स के ऊपर आएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे दे रखा है point one mole H two O, ठीक है। तो सबसे पहले नंबर ऑफ मुझे पार्टिकल्स निकालने हैं, तो number of particles equals to point one into N A. अब एच टू ओ में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, ऑक्सीजन में होते हैं आठ और हाइड्रोजन में होते हैं दो, ठीक है। एक होता है तो वन इंटू टू टू, तो टेन इलेक्ट्रॉन है। तो इतने पार्टिकल्स में कितने होंगे, इसको टेन से मल्टीप्लाई कर देंगे हम, तो point one into N A into ten, that is N A पर एन ए इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। अब मैं डायरेक्ट यहाँ इलेक्ट्रॉन निकाल रहा हूँ नंबर ऑफ पार्टिकल्स से भी, ठीक है। तो यहाँ पे आएंगे इलेक्ट्रॉन्स का नंबर एन ए, ठीक है। Second one, second one is three into ten की power twenty two hydrogen atoms. तो सबसे पहले इसके मोल निकाल लेते हैं। मोल हो जाएंगे थ्री इंटू टेन की power twenty two divide by six into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, तो ये हो जाएगा one by two into ten की power one by two into ten, one by two into ten, one by two कितना होता है पॉइंट फाइव बाई टेन, एक ज़ीरो और हट जाएगी तो ये हो जाएगा पॉइंट ज़ीरो फाइव, ठीक है। और हाइड्रोजन एटम्स हैं तो हाइड्रोजन में तो एक ही इलेक्ट्रॉन होता है, तो जो नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो जाएंगे point zero five N A into one, मतलब कि point zero five N A, ठीक है। सेकेंड वन ये हो गया। उसके बाद में आगे चलते हैं हम third one. Third one is point four gram N A H. तो सबसे पहले मोल, मोल क्या आएंगे point four divide by forty, ये कैंसिल हो जाएगा, ये जाएगा पॉइंट ज़ीरो वन और नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स सोडियम में कितने होते हैं? नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स सोडियम में होते हैं ग्यारह, ऑक्सीजन में होते हैं आठ और हाइड्रोजन में होता है एक। आठ और एक नौ, ग्यारह और नौ, बीस इलेक्ट्रॉन। तो टोटल यहाँ पे इलेक्ट्रॉन हो गए कितने? ट्वेंटी, ठीक है? ये एक एक मॉलिक्यूल में मोल। तो नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स निकालने के लिए मैं क्या करूँगा सबसे पहले? Point zero one into N A into कितने हैं? ट्वेंटी। तो ये कितना हो गया? <clears throat> यहाँ से ज़ीरो हटा दो, ये ज़ीरो इधर आ गई, कट गया तो ये जाएगा पॉइंट टू एन ए, ठीक है? Next one is fourth one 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 two zero तो मोल निकालने के लिए क्या करूँगा? One one two zero divide by two two four double zero, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कैंसिल हो गई। वन वन टू से ये two two four two बार कैंसिल होगा तो वन बाई ट्वेंटी मतलब कि पॉइंट में zero five. Number of electrons, helium में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? टू, ठीक है, टू इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे आएँगे point zero five into N A into two, तो यहाँ से कैंसिल हो गया, दो ज़ीरो फाइव टू जो टेन, एक ज़ीरो कैंसिल हो जाएगी तो पॉइंट वन एन ए हो जाएगा ये, ठीक है। अब हमसे पूछा है number of electron is maximum, तो यहाँ एन ए है, यहाँ point zero five N A है, यहाँ पॉइंट टू एन ए है और यहाँ पॉइंट वन एन ए, तो सब पॉइंट में है तो जो नंबर पूरा का पूरा है वही सबसे ज़्यादा होगा। तो आंसर क्या आएगा हमारा? फर्स्ट वाला, point one mole H two O. Okay students, next one is calculate moles of carbon atom in given sample. Given sample में कार्बन एटम के मोल्स कितने होंगे? तो सबसे पहले मुझे दे रखा है one point five gram molecules of this, तो इस वर्ड का मतलब क्या होता है मोल। तो अगर मुझे इसमें कार्बन के मोल निकालने हैं तो मैं क्या करूँ, इस कंपाउंड के मोल को 1.5 मोल को किससे मल्टीप्लाई कर दूँ, कार्बन के नंबर से, तो ये हो जाएगा कार्बन के mole, that is 18। Next one is इतने molecules C two H six, तो सबसे पहले मुझे कंपाउंड के मोल निकालने पड़ेंगे, तो mole of C two H six equals to six point zero two into ten की power twenty four divide by six point zero two into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, ये कैंसिल हो गया, ये आ गया टेन। अगर मुझे कार्बन के इसमें मोल्स निकालने हैं तो टेन इंटू कार्बन का नंबर, तो यहाँ पे कितने आ जाएँगे, ट्वेंटी मोल कार्बन हो जाएँगे, ठीक है। Next one is two point eight gram C two H four, तो सबसे पहले इस कंपाउंड के मोल निकालता हूँ और two point eight divide by इस कंपाउंड का मॉलिक्यूलर वेट होता है twelve into two twenty four plus hydrogen का फोर मतलब ट्वेंटी एट, तो यहाँ आ जाएगा ट्वेंटी एट, तो ये जाएगा पॉइंट वन मोल। अब मुझे इसमें कार्बन के मोल निकालने हैं तो point one into two carbon के नंबर से मल्टीप्लाई कर दो तो पॉइंट टू मोल कार्बन हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। Next one is nine N atoms, atoms दे रखे हैं मुझे, तो सबसे पहले मैं क्या करूँ, नाइन एन ए को एन ए से डिवाइड कर दूँ, ठीक है, नो नाइन एन ए को मैं नंबर ऑफ एटम्स यहाँ कितने हैं, नाइन से डिवाइड कर दूँ तो नाइन से डिवाइड कर दिया मैंने तो कितना आया, एन ए मोल आ गया। अगर मुझे इसमें कार्बन के मोल निकालने हैं तो कितना, टू इंटू एन ए। समझ में आया students. Next one is calculate number of moles of sample from given info. अब क्या करना है हमें, सैंपल के मोल्स निकालने हैं और हमें उसमें किसी एक एलिमेंट का इंफॉर्मेशन दे रखा हो, ठीक है। तो कैसे करेंगे, सबसे पहले तो मैं सपोज इस सैंपल के मोल मान लेता हूँ कितने, एन, ठीक है। तो इस सैंपल में सल्फर के मोल कितने हो जाएंगे, N into one that is N, और हमें जो गिवन इन्फॉर्मेशन है उससे सल्फर के मोल कितने हो जाएंगे, फोर डिवाइड बाय सल्फर का एटॉमिक वेट थर्टी टू, तो फोर एट जो थर्टी टू मतलब वन बाई एट। तो ये जो वन बाई एट है ये इसी सल्फर के मोल हैं, तो इनको बराबर कर दो तो एन की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी कितनी, वन बाई एट। इसका मतलब जो कंपाउंड के मोल थे वो कितने थे, वन बाई एट मोल थे, ठीक है। नेक्स्ट वन ये भी ऐसे ही करेंगे, सपोज इसके मोल कितने हैं, एन है, तो यहाँ पे हाइड्रोजन के मोल कितने हो गए, सिक्स एन, ठीक है। और जो हमें इन्फॉर्मेशन दे रखी है उसके हिसाब से हाइड्रोजन के मोल कितने हैं, वन है, तो ये जो वन है ये किसके बराबर है, सिक्स एन के बराबर, तो सिक्स एन की वैल्यू वन है, तो यहाँ से एन इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, वन बाय सिक्स, मतलब कि इस कंपाउंड के मोल कितने हैं, वन बाय सिक्स मोल, ठीक है। Next one is calculate total charge present in given info given sample, ठीक है। और हमें दे रखा है एक यूनिट चार्ज का मतलब होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन, ठीक है। तो फर्स्ट वन हमें दे रखा है fifty four A M U, तो fifty four A M U मतलब कितना एल्यूमिनियम के एटम होंगे सबसे पहले तो वो निकालने पड़ेंगे। तो fifty four A M U divide by twenty seven A M U, यहाँ से आ जाएगा टू एल्यूमिनियम एटम, ठीक है। तो टोटल चार्ज निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, टू एल्यूमिनियम एटम है, एक एटम पे कितना चार्ज है प्लस थ्री, तो टू पे कितना होगा थ्री, और एक यूनिट चार्ज का मतलब होगा इतना, तो प्लस थ्री यूनिट चार्ज का मतलब होगा one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। तो इसको जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा total charge present in given sample आ जाएगा। Next one is four point two gram of N three minus ion. तो सबसे पहले मुझे इसके मोल निकालने पड़ेंगे, तो मोल निकालूंगा तो फोर पॉइंट टू डिवाइड बाय इसका एटॉमिक वेट कितना हो जाएगा, फोर्टीन पॉइंट थ्री मोल हो जाएंगे। नंबर ऑफ चार्ज भी किस पे आएंगे, एटम्स पे या पार्टिकल्स पे आएंगे। तो सबसे पहले मुझे क्या निकालने पड़ेंगे, number of particles, number of particles equals to mole into N A and number of total charge equals to point three into N A into इस पे टोटल चार्ज कितना है माइनस थ्री, और एक यूनिट चार्ज का मतलब होता है one point six into ten की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। तो ये टोटल चार्ज इसका निकल के आएगा। Next one is two gram ion calcium. इस वर्ड का मतलब क्या होता है, मोल होता है। तो यहाँ पे डायरेक्ट मुझे मोल दे रखे हैं, मोल कितने दे रखे हैं यहाँ पे, टू, ठीक है। तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स निकालने के लिए क्या करूँगा मैं, number of particles equals to two N A, and charge निकालने के लिए क्या करूँगा मैं, टू एन ए इंटू इस पर कितना यूनिट चार्ज है, टू प्लस टू इंटू एक यूनिट चार्ज का मतलब होता है वन पॉइंट सिक्स टेन की पावर माइनस नाइनटीन कूलाम। तो ये आपका टोटल आंसर निकल के आ जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, ये थे मोल के क्वेश्चंस जो लगभग लगभग मैंने सारे तरीके के आपको करा दिए हैं। नेक्स्ट अब अपन आते हैं next topic, average atomic mass and average molecular mass. ये चीज़ मैं एटॉमिक स्ट्रक्चर में आपको बता चुका हूँ एवरेज, ठीक है। एंड AVERAGE MOLECULAR MASS हम यहाँ पे पढ़ेंगे, लेकिन AVERAGE ATOMIC MASS को आइसोटोपिक मास भी बोलते हैं। तो इसका फॉर्मूला हम देख लेते हैं क्या होता है। AVERAGE ATOMIC MASS equals to A one X one plus A two X two plus A three X three and so on divide by X one plus X two plus X three and so on. जहाँ पे ए क्या है, ए हमें बताता है ATOMIC MASS को बताता है, और एक्स हमें ये सारी चीज़ें बताता है क्या है, percent abundance, mole percent, mole fraction and mole. Next one is AVERAGE MOLECULAR MASS. ये कब यूज़ लेते हैं, जब दो नॉन रिएक्टिंग गैसों को हम मिला देते हैं तो वो रिएक्ट तो करेंगी नहीं, तो हमें अगर उसका मास लेना है तो हमें उसका एम एवरेज लेना पड़ेगा। तो एम एवरेज का फॉर्मूला होता है M one X one plus M two X two plus M three X three divide plus so on divide by X one plus X two plus X three plus so on, ठीक है। जहाँ पे एम हमें बताता है मॉलिकुलर मास को और एक्स हमें बताता है मोल परसेंट को। ओके स्टूडेंट्स, तो आई होप आपको आज जो भी मैंने पढ़ा है वो सब कुछ समझ में आ गया होगा। इसके आगे का चैप्टर हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। Okay students, thank you.